नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि मार्केट मंडे को कैसे कामकाज करेगी। पहले हम अपना कल का व्यू एक बार एनालिसिस कर देते हैं कि कल हमने क्या बोला था और मार्केट ने आज कैसे कामकाज किया। मैंने पहले ही बोला था कि अगर मार्केट कहीं गैप डाउन ओपन होती है तो हम बाय करके चलेंगे। आज दिन भर जो है मार्केट नीचे आ रही थी, ऊपर जा रही थी, नीचे आ रही थी, ऊपर जा रही थी, क्योंकि 11,000 पे काफ़ी अच्छी सपोर्ट थी, वो सपोर्ट अभी भी कायम है। तो जो 11,000 की सपोर्ट थी उसकी वजह से मार्केट आज नीचे नहीं जा पाई। आल दो अटेम्प्ट किया, लेकिन वहां से बार बार क्या हो रही थी, बाउंस बैक हो रही थी। आइए अब देखते हैं कि क्विकली मार्केट मंडे को कैसे कामकाज करेगी। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पे जैसे जैसे जो जो व्यू मैंने देने की कोशिश की मार्केट में, वो सारे जो है अपडेट जो है वो सक्सेसफुल रहे। जो भी मेरे दोस्त टेलीग्राम चैनल पे जुड़े हैं वो देख भी सकते हैं और आप उनसे मशवरा कर भी सकते हैं अगर आप नए हैं टेलीग्राम चैनल पे जुड़ के। वहीं कई मेरे को आज मैं आफ्टर अभी पढ़ रहा था अपना चैट जब, तो मुझे लगा कि कई जो नए प्लेयर मार्केट में आए हैं वो अच्छा खासा अपना नुकसान कर रहे हैं। मैंने इवन इनफैक्ट एक से नंबर लेके बात करने की कोशिश की, नंबर स्विच ऑफ आया, तो मैं उसमें जो है हेल्पलेस रहा, नहीं तो मैं उनको जरूर समझाता। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से सभी अपने नए दोस्तों को एक मशवरा देता हूं। ये जो मार्केट है, वैसे तो ये समुंदर है, इसमें से आप जितना पैसा निकालना चाहो निकाल सकते हो, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन बशर्ते कि आपको नॉलेज होनी चाहिए। क्योंकि अगर आप प्रोफेशनल नहीं हो, समुंदर में गोता लगाने जाओगे तो डूब जाओगे। तो प्रोफेशनल होना बहुत जरूरी है। दूर से ये लगती है सोने की खान, लेकिन अंदर जाओगे तो इसमें उतनी ही मेहनत लगती है जैसे कि एक तोला सोना लेने के लिए आपको जो है हजारों टन जो है मिट्टी छाननी पड़ती है, और वो वही छान सकता है जिसको सोना निकालने का तजुर्बा हो। अगर आप तजुर्बा नहीं है तो आप लोगों के टेलीग्राम पे जाके कमेंट पढ़ के सिर्फ अपना नुकसान करोगे। दूसरा एक और मशवरा मैं सबको देता हूं, जो टेलीग्राम पे और यूट्यूब देख के इंटेलिजेंट बनना चाहते हैं और एक दिन दो दिन फटाफट फॉरवर्ड करके वीडियो देखते हैं और उसके बाद लगता है कि हम जो है इंटेलिजेंट हो गए। तो दोस्तों हर बंदे का व्यू अपना होता है, मेरा व्यू अपना है, एबीसी ब्रोकर का अपना है, किसी भी थर्ड पर्सन फोर्थ पर्सन का व्यू अपना होता है। आप किसी के व्यू को अपने व्यू के साथ मत जोड़ो, क्योंकि मेरा व्यू के लिए मैं अपने पैसे का रिस्क लेने के लिए मेरी कैपेसिटी है, मैं आपके पैसे के लिए जिम्मेवार नहीं हूं। तो जब कोई आपके पैसे के लिए जिम्मेवार नहीं है तो आप उसके कहने पे चलोगे तो नुकसान अपना करोगे, उसके बाप का कुछ भी नहीं जाएगा। तो अब आप देखते हैं कि मार्केट ने क्या आज कामकाज किया। आज देखिए एफआईआई माल बेचते हुए नजर आए, 958 करोड़ का माल बेचा, वहीं डीआई ने 442 का करोड़ का माल खरीदा। तो बाकी जो 500 करोड़ का माल है वो हमारे रिटेलर्स भाइयों ने खरीदा। अभी क्विकली एक बार व्यू डालिए कि आज मार्केट ने कैसे कामकाज किया। अगर आप देखेंगे क्लाइंट्स ने क्या है, रिटेलर्स ने आज स्टॉक फ्यूचर खरीदे हैं तकरीबन 18,000 के लगभग कंट्रैक्ट, हल्के से इन्होंने इंडेक्स फ्यूचर माइनस किए हैं, तकरीबन 1000 के लगभग कंट्रैक्ट है। कॉल्स खरीदी हैं तकरीबन 8300 से ज़्यादा कंट्रैक्ट्स और पुट्स बेची हैं हल्की सी 147 कंट्रैक्ट। एफआईआई स्टॉक फ्यूचर बेचते हुए नजर आए तकरीबन 8000 कंट्रैक्ट, इंडेक्स फ्यूचर खरीदे तकरीबन हल्के थे, जो क्लाइंट ने सोल्ड किए वो एफआईआई ने भरे, और इंडेक्स कॉल बेची हैं तकरीबन 2200 कंट्रैक्ट और पुट खरीदी हैं 7000 कंट्रैक्ट। आप पजल हो रहे होंगे। आगे हम जो नेट डाटा है उसमें कंक्लूड करने की कोशिश करेंगे हो क्या रहा है। प्रॉस तकरीबन 2600 कंट्रैक्ट जो है स्टॉक फ्यूचर के बेचे हैं, इंडेक्स फ्यूचर में तकरीबन 4757 कंट्रैक्ट बेचे हैं, इंडेक्स कॉल में 6153 कंट्रैक्ट बेचे हैं, इन्होंने कॉल बेची हैं और पुट भी बेची हैं तकरीबन 7647 कंट्रैक्ट। डीआईआई स्टॉक फ्यूचर बेचे हैं तकरीबन 7377 कंट्रैक्ट, इंडेक्स फ्यूचर खरीदे हैं 4750 कंट्रैक्ट और पुट भी खरीदी हैं तकरीबन 746 कंट्रैक्ट। दोस्तों एक बार नेट डाटा पे नजर मारिए, नेट डाटा बहुत इंटरेस्टिंग है, काफी दिनों से डेवलप हो रहा है, मैं डेली आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। अब आपको पता नहीं कितना समझ में आ रहा है, मैं नहीं जानता, लेकिन अगर आप रेगुलर व्यूअर हैं मेरे, जब से मैंने चैनल शुरू किया तो अब शायद आप खुद भी डिकोड करने में सक्सेसफुल हो जाएंगे। क्लाइंट्स तकरीबन 15,619 कंट्रैक्ट बेच के बैठे हैं सेल साइड पे। डीआईआई 19,000 के लगभग कंट्रैक्ट हैं सेल साइड पे। एफआईआई ने आज थोड़ी सी पोजीशन अपनी बढ़ाई है, अब इनके पास तकरीबन 38,719 कंट्रैक्ट हो गए हैं जो इन्होंने बाय किए हैं, और प्रॉस ने 3,914 कंट्रैक्ट बेचे हैं। इंडेक्स कॉल में देखिए क्या है, तेरह हजार छह सौ इक्यासी, thirteen thousand six hundred eighty one contract clients के पास हैं, रिटेलर्स के पास हैं। डीआईआई के नंबर में कोई चेंज नहीं है। एफआईआई के पास तकरीबन 39,672 कंट्रैक्ट हैं, हल्का सा नंबर इन्होंने यहाँ पे कम किया है कल के मुकाबले। और प्रॉस के पास 53,620 कंट्रैक्ट जो है वो राइट किए हैं कॉल साइड में। क्लाइंट्स ने क्या किया है, पुट साइड में 92,825 कंट्रैक्ट बेचे हैं। डीआईआई के पास 41,516 कंट्रैक्ट है। एफआईआई के पास पुट साइड में एक पोजीशन इंक्रीज हुई है, 69,163 कंट्रैक्ट हैं और प्रॉस के पास तकरीबन 17,854 कंट्रैक्ट सेल साइड में है। क्लाइंट्स के पास इंटरेस्टिंग डाटा जो मैं डेली आपसे डिस्कस कर रहा हूं, आज फ्यूचर इंक्रीज हो गई है quantity three lakh twenty nine thousand seven hundred sixty eight contract. DII के पास नंबर में कोई खास चेंज नहीं है। एफआईआई के पास आज नंबर कल के मुकाबले भी कम होता नजर आ रहा है, three lakh sixty nine thousand one hundred forty six contract, और प्रॉस ने भी यहाँ पे अपना नंबर कम किया है। अब आप यहाँ पे एक चीज सोच रहे होंगे, क्लाइंट जो है, मैं डेली बोल रहा हूँ, एफआईआई के पास स्टॉक खत्म होते जा रहे हैं, इंडेक्स फ्यूचर जो है वो बाय करते जा रहे हैं, इसका क्या मतलब है?
मतलब ये निकल के आ रहा है कि किसी भी दिन ये मार्केट को बड़ा झटका देने के लिए तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि इनके पास कुछ भी खास पोजीशन है नहीं। जिस दिन इन्होंने अपना ये ऊपर वाला फ्यूचर बेचे उस दिन आपको नजर में आएगा। मेरे एक भाई ने, मेरे दोस्त ने पूछा था आपको क्या नजर में आ रहा है, आप कैसे कह रहे हैं मार्केट नीचे जा रही है। अब आपको आज समझ आ गया होगा मैं कैसे कह रहा हूं। अगर ये इंडेक्स फ्यूचर खरीद रहे हैं तो ये स्टॉक फ्यूचर क्यों बेच रहे हैं, इनके पास पोजीशन क्यों कम होती जा रही है? ये क्योंकि वहां से खाली है। अब पुट इनके पास देखो, स्टॉक फ्यूचर इनके पास है नहीं। अगर ये बुलिश होते, अगर ये इंडेक्स खरीद रहे हैं तो ये बेच क्यों रहे हैं स्टॉक फ्यूचर? इनको तो ऊपर भाव पे लाना चाहिए था ना। ऊपर का भाव पे इन्होंने सारा माल खाली कर दिया, साढ़े छह लाख से साढ़े तीन लाख के लगभग आ गया। तीन लाख कंट्रैक्ट इन्होंने वहां पे थमा दिए। किसको? अब आप खुद भी समझदार हो। अभी ऑप्शन चेन क्या कहता है वो देखते हैं। ग्यारह हजार पे अठारह लाख बासठ हजार का ओपन इंटरेस्ट है, वही मंथली पे इकतीस लाख बत्तीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, मैं देख भी रहा था। वहीं दस हजार नौ सौ पे बारह लाख चालीस हजार का ओपन इंटरेस्ट है, दस आठ सौ पे सत्रह लाख चालीस हजार का ओपन इंटरेस्ट है। आज इसकी भी जरूरत पड़ रही है कि अगर आपका ग्यारह हजार कटता है, ग्यारह हजार के नीचे पंद्रह मिनट भी ये सस्टेन रहती है तो आपको नीचे के लेवल खुलते हुए नजर आ सकते हैं। मेरे कई दोस्तों को एस जी एक्स निफ्टी देख के आज नींद भी नहीं आ रही होगी जो कॉल लेके गए हैं। इसीलिए मैंने जाते जाते टेलीग्राम चैनल पे अपडेट किया था, कोई कॉल लेके मत जाना। वहीं ग्यारह हजार एक सौ पे रेजिस्टेंस बिल्ट हुई है, सोलह लाख का ओपन इंटरेस्ट है। ग्यारह दो सौ पे पच्चीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है। ग्यारह एक सौ ही अपने आप पे रेजिस्टेंस बन गई है। नौ, नौ लाख का यहाँ पे आज फ्रेश एडिशन है। तो परसों के लिए रेंज क्या रह सकती है, दस हजार नौ सौ, दस हजार नौ सौ पचास से लेके ग्यारह हजार एक सौ के बीच में। वहीं अगर आप बैंक निफ्टी की बात करें, बैंक निफ्टी कैसे कामकाज कर सकती है? बैंक निफ्टी में बहुत नीचे के लेवल भी ओपन होते हुए नजर आ रहे हैं। मैं जैसे ओपन इंटरेस्ट देख रहा था, कईयों को नजर में आ रहा है उन्नीस हजार का लेवल भी शायद आ सकता है। इसलिए आप देखोगे उन्नीस हजार पे भी आज एडिशन होता नजर आया, उन्नीस पांच सौ पे भी एडिशन होता नजर आया। मैंने सारे लेवल मार्क किए हैं। बीस हजार पे भी एडिशन होता नजर आया, बीस हजार पांच सौ पे भी एडिशन होता नजर आया। इवन इक्कीस हजार पे देखो five lakh forty one thousand का ओपन इंटरेस्ट है। वहीं इक्कीस हजार पांच सौ पे कॉल साइड पे देखोगे two lakh twenty seven thousand का और बाईस हजार पे छह लाख तेईस हजार का ओपन इंटरेस्ट है। अगर इक्कीस हजार से नीचे खुलती है आज, जैसे आप इक्कीस हजार पांच सौ से नीचे खुलती है और पंद्रह बीस मिनट सस्टेन रहती है इक्कीस हजार चार सौ तीन सौ पचास के नीचे, तो आपको नीचे के लेवल भी देखते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो आप अकॉर्डिंगली वैसे पोजीशन बना सकते हैं। वैसे जो रेंज है वो मुझे नजर में आ रही है इक्कीस हजार से लेके इक्कीस हजार सात सौ के लगभग।
अगर 21,350 के नीचे सस्टेन करना शुरू किया तो 21,000 और उसके नीचे लेवल खुल सकते हैं। 21,700 के ऊपर अगर 15 मिनट 750 के ऊपर सस्टेन किया तो ऊपर के लेवल खुलते हुए नजर आएंगे। इसी हिसाब से आप अपनी पोजीशन मंडे को बनाइएगा, आपको मुनाफा हो सकता है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको इस एनालिसिस से फायदा हो। अगर आपका कोई सवाल है, कोई पोजीशन आपकी फंसी है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा आपका उसका जवाब दूंगा। वहीं मंजुल शर्मा जी मुझे लगता है कि खुश होंगी कि अगर उनको मैंने परसों सजेशन दी थी कि रिलायंस की कॉल से निकल जाना, वो निकल गए, उन्होंने कल अपडेट भी किया और उनको उसमें मुनाफा हुआ क्योंकि वो बच गए होंगे। तो इसी के साथ दोस्तों मैं वीडियो खत्म करने की आपसे यही इजाजत चाहता हूं। नमस्कार, जय हिंद।